हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। साथियों, उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे और स्टडी आपकी अच्छे से चल रही होगी। बिहार में नई भर्ती की बात करें तो बिहार कर्मचारी चयन के द्वारा नई भर्ती आ रही है, जो बिहार परिचारी भर्ती है और इसके रिगार्डिंग नोटिस भी आया है। तो हम लोग इसमें Syllabus, एग्जाम डेट, फॉर्म कब से फिलअप होगा, चयन की प्रक्रिया, योग्यता, उम्र सीमा, सभी चीज़ को देखने वाले हैं। और यहाँ पे जैसे कि आज ही रिजल्ट जारी किया गया बिहार सचिवालय सेवा का, जो सहायक प्रशाखा पदाधिकारी है सी जी एल थ्री का रिजल्ट आ गया है। अब इसके बाद आयोग के पास दो ही काम है कि जो इंटर लेवल का BSSC का फॉर्म भरवाया गया है उसका एग्जाम कंडक्ट करवाना और इस नई भर्ती को जारी करके इसकी सारी प्रक्रिया को एक एक करके आगे बढ़ाना। तो यहाँ पे हम लोग नोटिस के माध्यम से सब चीज़ समझने वाले हैं, कैसे आपको तैयारी करना है, प्रिपरेशन क्या Syllabus होती है, ताकि आप एक सिलेक्शन यहाँ पे ले सकें। यहाँ पे साथियों हम लोग तीन नोटिस के माध्यम से इस भर्ती के अपडेट को देखेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे रेगुलर विजिट करते हैं तो आपको पता होगा कि हमने पूर्व में ही आपको बताया था कि इस भर्ती के रिगार्डिंग 22 दिसंबर को एक मीटिंग होने वाली थी, जो यहाँ पर रोस्टर क्लियरेंस को लेकर के था, 22 दिसंबर को साढ़े ग्यारह बजे पूर्वाह्न में। तो ये हमने आपको अपडेट दिया था। अब आगे की जो अपडेट है उसको समझ लीजिए। जैसे कि हमने पहले भी आपको अपडेट दिया था कि इसका जो नया नियमावली है उसको अपडेट कर दिया गया था 22 सितंबर को ही। यहाँ पे देखेंगे तो इसमें कार्यालय परिचारिका, जिसमें ये बताया गया था कि आपका जो यहाँ पे पद होता है वो 50% मूल कोटि से भरा जाता है, यानी 100 वैकेंसी होगी तो 50 भर्ती जो होगी डायरेक्ट यहाँ पे रिक्रूटमेंट से लिया जाता है। तो यहाँ पे Syllabus को भी जानना जरूरी हो जाता है। बाकी जो भर्ती से रिलेटेड अपडेट है उसको तो हम लोग देखेंगे ही। यहाँ पे ये सीधी भर्ती होती है और इसके लिए क्वालिफिकेशन आपका मैट्रिक पास मांगा जाता है, यानी जो भी टेंथ पास है वो लोग इस भर्ती के लिए एलिजिबल होंगे। और सीधी भर्ती के लिए न्यूनतम उम्र सीमा आपका अठारह साल होना चाहिए, मैक्सिमम सैंतीस साल होता है, जिसमें अलग अलग कैटेगरी को यहाँ पे एज में छूट मिल जाती है। एज कटऑफ की बात करें तो यहाँ पे एक जनवरी 2024 के अनुसार आपकी न्यूनतम और अधिकतम आयु की गणना की जाएगी, जिसमें आपको कम से कम अठारह साल होना चाहिए मिनिमम और अधिकतम आपका सैंतीस साल। हालांकि अलग कैटेगरी में आपको वहाँ पे छूट मिल जाएगी। और ये भर्ती एसएससी के थ्रू होती है। तो यहाँ पे देख सकते हैं उसी का ये जो रोस्टर है, यहाँ पे नियमावली है, उसके बारे में बताया गया है। अब आगे जो भर्ती का अपडेट है उसको यहाँ पे ये देख लीजिए। यहाँ पे देखेंगे तो ये है नोटिस आपका, बाईस दिसंबर को मीटिंग होने वाला था और यहाँ पे इक्कीस दिसंबर को ये नोटिस जारी किया गया। प्रेषक में डॉक्टर बी राजेंद्र है और यहाँ पे सरकार के प्रधान सचिव। सब्जेक्ट में यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे विषय में देखेंगे तो बिहार कर्मचारी चयन आयोग को आगामी स्नातक स्तरीय, यानी हम कल इसका अपडेट दिए थे सी जी एल फोर को लेकर के, और इंटर स्तरीय में जो अभी वर्तमान चल रही है उसमें भी भर्ती का इंक्रीजमेंट होगा, तो वो अलग न्यूज़ है। और यहाँ पे परिचारी की जो नई भर्ती है कोटि फोर की, उसकी अधियाचना के लिए है। और इसमें पत्रांक को भी मेंशन किया गया है जो पाँच अक्टूबर को भी यहाँ पे दिया गया था पत्रांक। अब यहाँ पे है कोई उपयुक्त विषय के संदर्भ में कहना है कि प्रसंगवर्णित पत्र द्वारा बिहार कर्मचारी चयन आयोग को आगामी स्नातक स्तरीय और इंटर स्तरीय साथ ही कार्यालय परिचारी कोटी फोर। तो हम लोग कार्यालय परिचारी के यहाँ पे विशेषकर बात करने वाले हैं। तो कार्यालय परिचारी के इसमें पदों की संख्या बात करें तो लगभग पचास हज़ार पद इसमें होने वाला है, जो कि अब तक का सबसे बड़ा भर्ती होगा Bihar SSC आयोग के द्वारा। और ये चतुर्थ वर्ग का होता है, जो कि बिहार के अन्य ऑफिसों में होता है इसका पोस्टिंग। तो उसको रोस्टर क्लियरेंस कराने के लिए यहाँ पे मेंशन किया गया है कि आपका नई नियमावली जो आरक्षण की आई है, जैसे कि हमने आपको बताया था यहाँ पे नई आरक्षण नियमावली के साथ ही अनुसूचित जाति को बीस परसेंट, एस टी को दो परसेंट, ई बी सी को पच्चीस परसेंट, बी सी को अठारह परसेंट और ई डब्ल्यू एस को दस परसेंट के हिसाब से आरक्षण के लिए यहाँ पे बात बोली गई है, जो बाईस नवंबर को ही लेटर लिखा गया था सभी डिपार्टमेंट्स को, सभी जिला अधिकारी को और सभी प्रमंडलीय अधिकारी को। तो इसके अनुसार इसमें रोस्टर क्लियरेंस की बात कही गई है। तो यहाँ पे क्लियर मेंशन किया गया है कि बिहार के पदों एवं सेवाओं के रिक्तियों में आरक्षण, वही जो अभी हमने बताया, उक्त संशोधित अधिनियम के आलोक में सामान्य प्रशासन विभाग बिहार के पत्रांक इक्कीस चार पाँच यहाँ पे देखेंगे तो बाईस ग्यारह दो हज़ार तेईस द्वारा रोस्टर क्लियरेंस के संबंध में विस्तृत दिशा निर्देश जारी किए गए थे। अब यहाँ पे देखेंगे कि इसी भर्ती को लेकर के यहाँ पे जो आगामी भर्ती होगी कार्यालय परिचारी की कोटी फोर के रिक्त पदों की अधियाचना सामान्य प्रशासन विभाग के माध्यम से उपलब्ध कराने के संदर्भ में, चूँकि कोई भी भर्ती आती है तो सबसे पहले सामान्य प्रशासन विभाग उस भर्ती को आ, सभी डिपार्टमेंट से मांगता है और रोस्टर क्लियरेंस के साथ में उसके फिर आ, जिस आयोग से वो भर्ती आनी होती है उस आयोग के पास भी भेज दिया जाता है। चूँकि ये भर्ती एसएससी के थ्रू लिया जाएगा तो यहाँ से सामान्य प्रशासन विभाग ने सभी को लेटर लिख दिया है और इसी के रिगार्डिंग यहाँ पे 22 दिसंबर को मीटिंग होने वाला था साढ़े ग्यारह बजे, जिसको यहाँ पे देखेंगे तो अपरिहार्य कारण से स्थगित करते हुए अब फिर से यहाँ पे पाँच जनवरी का टाइम दिया गया साढ़े ग्यारह बजे। तो पाँच बजे उस दिन इस भर्ती पे जो भी है डिटेल्स में यहाँ पे आ, सभी डिपार्टमेंट से लिया जाएगा और उसके बाद रोस्टर क्लियरेंस के बाद ये भर्ती आप सबके बीच में आ जाएगी। बात करें कि ये भर्ती कब तक आ जाएगी तो ये लास्ट जनवरी तक ये भर्ती आपके पास होगी और इसमें पदों की संख्या पचास हज़ार होगी, जिसके लिए सिर्फ और सिर्फ टेंथ पास होना अनिवार्य है। कोई भी टेक्निकल डिग्री की ज़रूरत नहीं है, आप सिंपल टेंथ पास हैं तो भर सकते हैं। बात करें कि इसमें Syllabus क्या रहेगी तो देखिए सौ प्रश्न रहेंगे, जिसके लिए दो घंटे का समय मिलेगा आपको और इसका थोड़ा सा Syllabus अलग होता है, जैसे कि इसमें हिंदी भी होता है। तो हिंदी की बात करें तो लगभग इसमें आपका बीस प्लस हिंदी क्वेश्चन होंगे और बीस प्लस आपका यहाँ पे मैथ और रीजनिंग मिलाकर के होगा। बाकी यहाँ पे आपका साइंस और जीएस मिला करके बाकी क्वेश्चंस होंगे। तो मोटे तौर पर भी चूँकि जब भर्ती आएगी तो क्लियर और हो जाएगा, लेकिन हिंदी आपका कंफर्म है कि ट्वेंटी प्लस और मैथ रीजनिंग ट्वेंटी प्लस यहाँ पे रहने वाला है। बाकी साठ में आपका यहाँ पे साइंस और जनरल अवेयरनेस भी होगा इसी में। तो इस तरीके से आप लोग तैयारी करेंगे तो एक सिलेक्शन ले सकते हैं। और पहले जैसा नहीं है अभी, जैसे देख लीजिए कि सी जी एल थ्री का अभी फाइनल रिजल्ट भी जारी हो गया और चूँकि अगर उसमें पेपर लीक की समस्या नहीं होती और कोर्ट केस नहीं होता तो और पहले ही उसका रिजल्ट जारी हो गया रहता। तो इसलिए भी इसमें ज़्यादा समय नहीं मिलेगा आपको तैयारी के लिए।
तो पहले से आप तैयार रहेंगे तो आपका सिलेक्शन यहाँ पे कंफर्म हो जाएगा। तो ये अपडेट था, भर्ती आपको जनवरी लास्ट में मिल जाएगी। अभी से आप लोग तैयारी करते रहें और बाकी किसी अन्य अपडेट्स के लिए चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाएँ। मिलते हैं नए अपडेट में, तब तक आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें और इसी Syllabus के अकॉर्डिंग पढ़ाई करते रहें। धन्यवाद।